ये हैं मास्टर सहब जिन पर देश का भविश्य बनाने के जिम्मदारी है लेकिन ये मास्टर सहब तो घुरु घंटान लिख ले अब आप भी सोच रहे होंगे कि हम ऐसा क्यों कह रहे हैं ये आफ्टर नूम ऐसे भी का जाता है डीम ने जब सरकारी स्कूल के मास्टर की क्लास ली तो मास्टर सहब गुड आफ्टर नूम की स्मेलिंग तक नहीं बता पाए फिर जब उनसे 17 का पाड़ा पूझा तो मास्टर सहब वो भी नहीं सुना पाए देखिए अपने ही स्कूल के बच्चों के सामने क्या हाल रहा गुरू गंटाल का तो महित का ली तो सबसे कर्णीशन प्रिशियेंट है 17 पाड़ा पूझा पूझा तो दरसल पताबगड की लक्षमनपूर में बने पूर माध्यमेक विद्यालेज में अचानक जीएम मार्कडेश शाही पहुच गए पहले तो बच्चों से कौन सी संख्या जादा होती है और कौन सी कम के बारे में पूछा जब बच्चे जवाब नहीं दे पाए तो मासर साहब को बुला लिया गया जब मासर साहब क्लास में पहुचे तो DM मार्केडे शाही ने पहले उनसे गुड आफ्टनून की इंग्लिश में स्पैलिंग पूछी तब मास्टर साहब ने स्पैलिंग सही से नहीं लिख पाये थे उसके बाद मास्टर साहब ने कहा कि वह तो गडित के टीचर हैं तो उनसे DM ने 17 का पहाडा सुनाने को कहा लेकिन वह 17 का पहाडा भी नहीं सुना सके इस DM ने नराजगी जताते हुए मास्टर को तुरंट सस्पैन कर दिया लेकिन सबसे बड़ा सवाल तो ये उड़ता है कि अगर स्कूल के टीचरों का ये हाल है तो वो बच्चों को क्या पढ़ा रहे थी क्या सिखा रहे थी ये देश के भविश्य कहे जाने वाले बच्चों के साथ खिलवार है या नहीं ये बात हम आप पर छोड़ते हैं लेकिन साथ बच्ड़ते हैं